साथियों, multilayer farming का जो वीडियो मैं आगे पोस्ट करने वाला था वो मैं शायद इस स्टेज पे पोस्ट नहीं करने का सोचा था, क्योंकि मैंने सोचा था कि जब ये अदरक निकालूंगा मैं उस समय आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। लेकिन आज ये वीडियो आप तक पहुंचाने का इसका मकसद यही था कि अभी जो अदरक की स्थिति है, ये स्थिति, ये जो स्टेज है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी था और इसलिए मुझे लगा कि इस समय ये वीडियो बनाया जाना बहुत ज़रूरी है। मैं sankalp sharma, नर्मदा प्राकृतिक फार्म की YouTube channel natural farming made easy पर आपका फिर से स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें और देखें कि अदरक की आज की स्थिति क्या है। आज है 5 जनवरी 2021। हमने ये अदरक लगाया था 20 मार्च 2020 को और मई के महीने में इसका जर्मिनेशन हुआ था। कई लोग मुझसे पूछे हैं कि कब लगाया था और जर्मिनेशन कब हुआ था, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप भले ही इसको फरवरी में लगाएं, भले ही आप इसको मार्च में लगाएं, लेकिन इसका जो जर्मिनेशन है वो अप्रैल एंड या मई के फर्स्ट वीक में ही आएगा, क्योंकि उस समय वो टेम्परेचर अनुकूल रहता है इसके जर्मिनेशन के लिए। तो 8 महीने की ये फसल हो चुकी है और इस समय आप देखें कि अदरक के जो पत्ते हैं ये पीले पड़ने चालू हो गए हैं। तो अगर आप पहली बार अदरक कर रहे हैं तो ये मत सोचिएगा कि इसमें कोई रोग है, क्योंकि ये इसका एक नेचर है। अब 8 महीने की फसल हो चुकी है तो अगले 15 से 20 दिन में ये पूरी तरीके से मैच्योर हो जाएगा। तो ये जो पीलापन आपको दिख रहा है पत्तियों पे, अगर आप थोड़ा सा क्लोज लेके आए सुरेंद्र, तो ये, ये जो पीलापन आपको दिख रहा है पत्तियों पे, ये एक साइन है कि अदरक की जो मैच्योरिटी है वो आने वाली है और अदरक अब कुछ दिनों में मैच्योर हो जाएगा। तो इसका एक और जो साइन है कि इसके बाद ये जो अदरक के पत्ते हैं वो पूरी तरीके से सूख जाएंगे पीले पड़ के, और इसमें सिर्फ अदरक का कंद रह जाएगा। अगर आपको इस multilayer farming को लगाना है तो फरवरी और मार्च सबसे सही समय होता है। तो जैसा मैंने पहले भी बताया था कि ये जो पूरा अदरक है, ये अदरक मैं अपने ही लिए रखना चाहता हूँ और एज ए बीज सीड की तरह इसको मैं अगले सीज़न में इसका प्रयोग करना चाह रहा हूँ। तो ये एक और बेड है जहाँ आप देख सकते हैं अदरक की क्या स्थिति है। यहाँ भी बहुत अच्छी ग्रोथ थी अदरक की और यहाँ भी पत्ते अब इसके पीले पड़ने चालू हो गए हैं। तो अगर आपने मेरे पिछले सीरीज़ देखे होंगे, पिछले पार्ट्स अगर आपने multilayer farming के देखे होंगे, तो मैंने बताया था कि इसमें बैक्टीरियल विल्ट करके जो रोग लगा था वो हमने इसको सक्सेसफुली कंट्रोल किया था। जीवामृत और बटर मिल्क यानी खट्टी छाछ का साथ में स्प्रे किया था और कुछ हद तक हमने इसको सीवियर टेक्निक से जो सब सॉइल का स्प्रे है वो भी हमने किया था। तो सीवियर टेक्निक के बारे में अगर आपको अभी भी जानकारी चाहिए तो उसके ऊपर मैं 3 वीडियोस बना चुका हूँ। उन वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और ऊपर आई कार्ड में भी आपको पार्ट 1 और पार्ट 2 के जो डिस्क्रिप्शन लिंक हैं वो आपको मिल जाएंगे।
तो अभी ये है महीना जनवरी का और मुझे उम्मीद है कि इस पूरे महीने में मतलब जनवरी एंड तक ये पत्तियाँ पूरी पीली पड़ जाएंगी और फरवरी के आसपास, मतलब मिड फरवरी के आसपास या 10 फरवरी के आसपास ये जो अदरक है वो निकालने लायक हो जाएगा आपके नेक्स्ट क्रॉप साइकिल के लिए। तो जैसे मान लीजिए अगर मेरे को अभी ये तो मैंने सिर्फ 2000 स्क्वायर फीट में मैंने ये प्रयोग किया था, अब अगर इसको एक एकड़ में एक एकड़ में अगर मेरे को इसका प्रयोग करना है, इस मॉडल को रेप्लिकेट करना है, इस मॉडल को एक्सपेंड करना है, तो ये जो अदरक इसमें से निकलेगा, ये अदरक को निकाल के मैं दूसरी जगह इसको सोइंग इसकी कर दूंगा। आप कोशिश करें कि 15 फरवरी से 15 मार्च तक इस मॉडल में जो भी आपको क्रॉप्स लगानी है वो आप लगा लें। जैसे कि अदरक है, धनिया, पालक, मेथी सेकंड क्रॉप आपकी हो गई है, थर्ड क्रॉप आपकी हो गई है, खीरा या करेला या आप कुंदरू भी इसमें लगा सकते हैं। तो ये कुछ क्रॉप्स हैं जो आपको समय समय पर सही टाइम पे आपको उसमें लगाना है। और अगर आप इसमें पपीता लगाने का सोच रहे हैं तो फरवरी के महीने में आप उसकी नर्सरी तैयार कर लें देसी पपीते की, सो that उसकी जो हाइट है वो थोड़ी ज़्यादा जाए और इस स्ट्रक्चर के ऊपर निकल जाए वो पपीता। तो फरवरी के महीने में आप उसका नर्सरी तैयार करें और मार्च मार्च एंड में या अप्रैल के महीने में आप उसको इस स्ट्रक्चर में आप उसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो मैंने इस मॉडल में, जैसे आप सभी को पता है कि सिर्फ चार फसलें मैंने ली थी, तो ये वीडियो इसलिए आप तक लाना बहुत ज़रूरी था कि ये जो स्टेज है ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट स्टेज है, बिकॉज कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि अगर पत्ते पीले पड़ रहे हैं तो कुछ उसमें रोग है, तो वो रोग नहीं है, ये एक साइन है कि आपका अदरक मैच्योर होने लगा है। तो मैं आगे आपको दिखाता हूँ कि इस समय अदरक के कंद की क्या स्थिति है और कितना बड़ा साइज पड़ा है। तो साथियों, ये है इस समय अदरक के कंद की स्थिति। ये बेड के इस कॉर्नर से हमने ये अदरक निकाला था और ये इसके पत्ते हैं जो आप देख सकते हैं, इसकी पत्तियां पीली पड़ रही हैं। तो मैंने पहले ही बताया कि एक साइन है कि आपका अदरक धीरे धीरे मैच्योर हो रहा है। तो आप देख सकते हैं अदरक के कंद की स्थिति। सुरेंद्र, अगर आप थोड़ा सा पास लेके आएँ तो ये अभी भी पूरी तरीके से मैच्योर नहीं हुआ है, क्योंकि अगर आप देखें तो ये जो पार्ट है इसमें अभी भी एक जो लेयर होती है, स्किन जो है अभी तक नहीं चढ़ी है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इसमें अदरक में एक स्किन चढ़ चुकी है, यहाँ अभी स्किन नहीं चढ़ी है। तो ये अदरक अभी भी फुली मैच्योर नहीं हुआ है। और अगर आप इसको बीज के तौर पर उपयोग करना चाहते हैं तो हमेशा ये ध्यान रखें कि आपका जो अदरक है वो फुली मैच्योर्ड होना चाहिए। अगर वो मैच्योर्ड नहीं है तो आपको आगे जाके प्रॉब्लम हो सकती है। और मैच्योर देखने का तरीका वही है कि आपके जो अदरक के पत्ते हैं वो पूरी तरीके से सूख जाएंगे, वो एक तरीके से एक मल्च में, एक स्ट्रॉ में कन्वर्ट हो जाएंगे और ऊपर पत्तों, जब पत्ते नहीं बचेंगे सिर्फ और नीचे आपका कंद बचेगा, ऊपर पत्ते आपके पूरी तरीके से सूख जाएंगे। तो वो एक साइन है कि आपका जो अदरक है वो पूरी तरीके से मैच्योर हो चुका है।
आ, मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ इस अदरक के कंद के साइज़ से, क्योंकि एक और फैक्टर ये था कि आप देख सकते हैं कि ये जो बेड है ये बिल्कुल किनारे से हमने इस ये अदरक को निकाला है। और होता क्या है कि जब हम इस बार बार इस एक चलने की जगह है ये, तो बार बार हम इससे आना जाना करते हैं, तो यहाँ उतनी हमारी मेहनत नहीं हो पाती है, उतना हम इसमें <clears throat> अटेंशन नहीं दे पाते हैं। उसके बावजूद भी यहाँ अदरक का कंद का साइज़ इतना अच्छा है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि बाकी बेड पे अदरक का जो साइज़ है वो बहुत अच्छा निकलने वाला है। क्योंकि कई कई जगह आप देखें यहाँ तो बिल्कुल भी इतना घनापन नहीं था, बट अगर आप थोड़ा सा दूर, अगर आपको शायद इस वीडियो में देख पाए कि बहुत एक डेंसिटी जो अदरक के है बड़ी अच्छी दिख रही है। और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इसमें जो अदरक का जो उत्पादन है वो कम से कम आठ गुना निकलना चाहिए। हमने पाँच, जैसे आपको पता होगा पचास किलो अदरक हमने इसमें लगाया था, तो कम से कम चार सौ किलो यानी चार क्विंटल अदरक तो निकलना ही चाहिए, तब जाके आप बोल सकते हैं कि ये जो ये जो मॉडल है आपको अच्छा खासा इसमें पैसा दे के जा सकता है। तो एक एकड़ के लिए हमको लगेगा करीब सात क्विंटल अदरक। इससे हम उम्मीद कर रहे हैं कि चार क्विंटल तो निकलना चाहिए, बाकी का तीन क्विंटल अगर मैं एक्सपेंड किया, जो मुझे लग रहा है कि मैं करने वाला हूँ, तो अगर एक्सपेंड किया तो तीन क्विंटल अदरक मुझे और ख़रीदना पड़ सकता है। तो आ, किसान साथी, उम्मीद है ये जो आज का जो वीडियो है आपको पसंद आया होगा, क्योंकि ये एक स्टेज था, बहुत ज़रूरी था आप तक पहुंचाना, क्योंकि आ, मैं पहले भी दो बार अदरक लगा चुका हूं और किसी न किसी कारण से दोनों बार मैं फेल हो चुका हूं। उस मॉडल में गलती नहीं थी, गलती कहीं ना कहीं मेरी तरफ से थी और मैंने कुछ बातों का ध्यान नहीं दिया था। इनफैक्ट ये जो स्टेज है जहाँ आपको दिख रहा है पत्ते पीले पड़ रहे हैं, तो मैंने इस स्टेज पे आ, मैंने पानी भी दे दिया था, क्योंकि जब हमने जून में आप लगाते हैं तो फरवरी के आसपास अदरक मैच्योर होता है और ये पत्ते जब पीले पड़ने लगते हैं, तो अगर आपने उस समय पानी दिया तो अगर छिलके इसमें बन गए तो थोड़ा सा नुकसान भी हो सकता है। तो इसलिए ये वीडियो आज आपके लाने तक का मकसद यही था कि आपको ये पता होना चाहिए कि अगर अदरक के पत्ते पीले पड़ रहे हैं तो उसका मतलब है कि आपका अदरक जो है वो धीरे धीरे मैच्योर हो रहा है। तो इस MultiLayer farming से रिलेटेड अगर अभी भी मन में आपके कुछ डाउट्स हैं, कुछ प्रश्न हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं उन प्रश्नों के जवाब आपको ज़रूर दूंगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका प्यार और आशीर्वाद इसी तरीके से बनाए रखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सो that अगर कोई किसान इस MultiLayer farming का जो सेटअप है अपने खेत पे लगाना चाह रहा है तो उसको स्टेप बाय स्टेप जानकारी मिल जाए। क्योंकि आपने देखा होगा पार्ट वन से लेके आज ये पार्ट टेन है, इस सीरीज़ का दसवां पार्ट है ये। तो ये मैंने पूरी वही कोशिश की है कि आपको इस सीरीज़ में वो सारी चीज़ें मैं बताऊं, एक ग्राउंड रियलिटीज़ आपको बताऊं कि इस स्ट्रक्चर को खड़ा करने में, इस स्ट्रक्चर को सोइंग करने में, लैंड प्रिपरेशन करने में क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं और किस तरह से करना है, ताकि कोई नया किसान है जो खेती में नया है और ख़ासकर Natural Farming में नया है तो उसके लिए एक ईजी हो जाए कि वो इस वीडियोस को देख देख के इस स्ट्रक्चर को अपने खेत पे खड़ा कर सके। क्योंकि मैं उस दौर से गुजर चुका हूँ और कहीं ना कहीं मैंने भी खेती की शुरुआत ज़ीरो से की थी, तो मैं समझ सकता हूँ कि क्या-क्या चैलेंजेस आप लोग शुरू में फेस कर सकते हैं। तो ये पूरी सीरीज़ अगर आपने अभी तक नहीं देखी है और अगर आप अपने खेत पे multilayer farming का स्ट्रक्चर लगाना चाहते हैं तो पार्ट वन से लेके पार्ट टेन ये पूरा सीरीज़ आप ज़रूर देखें। मुझे उम्मीद है कि ये पूरी सीरीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहेगी, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। और इसी नोट पर मैं आपसे विदा लूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।